So good evening all of you. Please put the heading CS1 Actuarial Statistics. तो ये पहला पेपर है जिसमें बेसिकली फर्स्ट टाइम आपको स्टैट्स से इंट्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। तो अगर पहले कोई भी कुछ भी पढ़ रखा है, मीन, मीडियन, मोड, वेरिएंस सब भूल जाओ, स्वाहा, कुछ भी तुम लोग को याद रखने का दरकार नहीं है। जो भी कुछ पढ़ाना होगा सब हम पढ़ाएंगे, एकदम पूरा स्क्रैच से पढ़ाएंगे, ठीक है। तो <coughs> CS1 बहुत ही क्यूट सा पेपर है, छोटा पेपर है। पहले पेपर पैटर्न के बारे में थोड़ा जानते हैं। आपका दो एग्जाम होगा, एक एग्जाम अभी करेंटली एमएस वर्ड पे होगा, ठीक है। तो जो एमएस वर्ड पे एग्जाम होता है उसका नाम है पेपर ए, उसमें आपको सॉल्व करना है। Don't think कि भाई मैं स्टैट्स कैसे टाइप करूंगा, that is my lookout. पूरा प्रॉपरली आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा and yes it is very easy to type. हम लोग को पूरा एक बेसिकली, अ, नोटेशन का पूरा वो मिलता है कि आप लोग किस तरीके से इजीली टाइप कर सकते हो। तो इट्स सबसे अच्छा, जो लोग का गंदा हैंडराइटिंग है हाथ उठाओ, वो लोग के लिए तो बहुत अच्छा हो गया, क्योंकि अब हैंडराइटिंग सबका समान हो गया एकदम। देखो हाँ, मिस्टर रूडी हाथ उठा रहा है तो सबका मतलब अब सेम हैंडराइटिंग है समझ लो, ठीक है। ये तुम लोग के लिए सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट हो गया, ठीक है। तो अभी वो घर से हो रहा है और एक एग्जाम होगा आपका, दोनों एग्जाम सौ सौ नंबर का होता है, ठीक है। एक हो गया आपका पेपर ए, ठीक है, which is hundred marks, और एक हो गया आपका paper B which is also hundred marks, ठीक है। अब जैसे IFoA जो है उसमें क्या होता है, पेपर बी में आपको आर Programming सीखना है। सर हम तो पहले कभी कोडिंग किया नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको पहला क्लास में ये सिखाया जाएगा कि लैपटॉप ऑन कैसे करते हैं, ठीक है। आपको पहला क्लास में ये सिखाया जाएगा कि लैपटॉप ऑन कैसे करते हैं, ठीक है। तो पेपर बी में आर Programming आएगा, ठीक है। जो भी कुछ पेपर ए में आप लोग सीखते हो वो सब सब आपको पेपर बी में भी अप्लाई करना है। एंड जब काम करने जाओगे ना तो पेपर बी काम आएगा। जैसे बहुत गंदा गंदा बच्चा लोग का ख्यालात बहुत गंदा गंदा होता है, ठीक है, माइंड मत करना प्लीज। कैसे देखो, हम अभी बोलेंगे ना सेवेंटी थर्टी का रेशियो है, तो बच्चा इससे क्या समझता है पता है, ओके सत्तर परसेंट टाइम पेपर ए को देना है, थर्टी परसेंट टाइम पेपर एक। ये हम बोले क्या, हम बोले ऐसा मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा है, मतलब आपको पढ़ना दोनों को फिफ्टी फिफ्टी परसेंट ही है। IFoA में एक वेटेड एवरेज स्कोर निकलता है, paper A has seventy percent weightage and paper B has thirty percent weightage. And अगर कोई इंडियन इंस्टीट्यूट से एग्जाम दे रहा है तो उसको दोनों में क्लियर करना कंपलसरी है, दोनों में पचास पचास लाना। सर इंडिया में पचास, IFoA में नॉर्मली पासिंग मार्क is 60 normally, लेकिन इंडिया का पेपर भी डिफिकल्ट आता है, ठीक है, तभी पासिंग मार्क 50 है। तो ये मत सोचना यहाँ पर कम है, तुम लोग ऐसे यूनिटरी मेथड जो लगाता है ना, ऐसा मत लगाना, यहाँ पर 50 है रे देख तो इसी से करते हैं, ऐसा नहीं है, वहाँ पर थोड़ा पेपर भी उसी लेवल का आता है, ठीक है। ओके, तो ये हो गया पेपर पैटर्न। अब जैसे स्टार्ट करते हैं हम लोग, ठीक है। Put the heading basics, put the heading basics, ठीक है। तो सबसे पहले बेसिक्स में दो तीन चीज हम लोग को समझना चाहिए। आज जैसे हम लोग अगर एक डाई थ्रो करते हैं, ठीक है, डाइस, उसमें क्या-क्या नंबर्स होता है, 1 2 3 4 5 6, ठीक है। एक होता है सैंपल स्पेस, लिखना सैंपल स्पेस। सैंपल स्पेस का मतलब क्या होता है, it is the set of all possible outcomes. आप अगर एक कॉइन टॉस करते हो तो या तो हेड आ सकता है या फिर टेल आ सकता है। तो set of all possible outcomes को हम लोग क्या बोलेंगे, सैंपल स्पेस, ठीक है। लिखना set of all possible outcomes, sample space is the set of all possible outcomes, ठीक है। Sample space is the set of all possible outcomes, ठीक है। एग्जाम्पल में लिखना, एग्जाम्पल में लिखना 1 2 3 ऐसे करके डॉट डॉट 6 4 5 6, ठीक है, थ्रोइंग अ डाई, ओके। उसके बाद में लिखना इवेंट्स। अब इधर सुनो, इवेंट का मतलब क्या होता है? आज जैसे मैंने बोला throwing a die and getting a even number, तो इवन नंबर मेरा एक इवेंट हुआ, तो इवन नंबर का मेरा क्या बनेगा सेट, 2 4 एंड 6, ठीक है। तो इवेंट्स क्या हो जाएँगे, subset of sample space. Are you getting it? Events क्या हो जाएगा, सबसेट ऑफ, लिखो subset of sample space, subset of sample space, ठीक है। तो एग्जाम्पल पे लिखना, A is what, even number, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा क्या बन जाएगा, 2 4 6, ठीक है। सब लोग अपना कैमरा ऑन करो ऑनलाइन में।
यस, कौशल कोचर, ठीक है, कौशल कोचर, यस, ओके ओके। <coughs> अब नेक्स्ट, <coughs> वेरिएबल क्या होता है? वेरिएबल क्या होता है? जैसे मान लो मैं एक इक्वेशन लिखता हूं, x plus y is equal to ninety, ठीक है। तो अगर मान लेते हैं x मेरा वैल्यू लेता है टेन, तो y मेरा क्या वैल्यू लेगा? एट्टी, कि मेरे को इक्वेशन को सेटिस्फाई करना है। तो वेरिएबल मतलब क्या होता है कि वो अलग-अलग वैल्यूज ले सकता है जो मेरा इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। तो ये हम लोग सबको पता है। एक और चीज होता है जिसका नाम है रैंडम वेरिएबल। लिखना मत, गलत लिख रहा हूं मैं, जब लिखना होगा तो बोल दूंगा, ठीक है। Random variable. अब एक चीज समझना, ठीक है। आज जैसे मान लो मैंने तुमको बोला कि मैंने एक डाई थ्रो किया है, तो डाई थ्रो करने से मेरा क्या क्या आ गया? वन टू थ्री फोर फाइव six. इससे हम लोग आगे कैसे बढ़े? मेरे को जानना है कि भाई इसका मीन क्या है, इसका वेरिएंस क्या है, इसका स्टेटिस्टिकल प्रॉपर्टीज क्या है। तो इससे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है मेरे को। One two three four five six, कोई भी तुमसे कुछ भी पूछेगा तो तुम बोल देगा one two three four five six, उससे कुछ समझ में थोड़ी आ रहा है। इसीलिए हम लोग आगे बढ़ने के लिए रैंडम वेरिएबल का हेल्प लेंगे, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल पहले मैं, अभी कुछ लिखना मत, ठीक है, मैं पहले एक एग्जाम्पल तुम लोग को समझाऊंगा, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल देखना, टॉसिंग टू कॉइन्स, ठीक है, मैं दो कॉइन टॉस कर रहा हूं, टॉसिंग टू कॉइन्स। तो अगर मैं दो कॉइन टॉस कर रहा हूं तो तुम लोग मेरे को यह बताना कि मेरा सैंपल स्पेस क्या बनेगा। बोलो, दो कॉइन टॉस कर रहे हैं तो या तो दोनों में हेड हेड आ सकता है, या फिर हेड टेल, या फिर टेल हेड, या फिर टेल टेल। ये मेरा सैंपल स्पेस बनेगा, यस और नो, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, एक रैंडम वेरिएबल डिफाइन कर रहा हूं, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, एक रैंडम वेरिएबल डिफाइन कर रहा हूं, जैसे मान लो x, ठीक है। X मैंने यहां पर डिफाइन किया है tossing two coins and x को मैंने डिफाइन किया है नंबर ऑफ हेड से। मैं दो कॉइन टॉस कर रहा हूं और मैंने एक x समझ लो कोई भी एक रैंडम वेरिएबल है, मैं बताऊंगा रैंडम वेरिएबल का मतलब क्या होता है। X मैंने यहां पर डिफाइन किया है नंबर ऑफ हेड्स। तो अब मेरे को यह बताना कि x क्या-क्या वैल्यूज ले सकता है। Number of heads can be zero, zero corresponds to the case, zero corresponds to the case when, really sorry एक सेकेंड, Zero corresponds to the case जब दोनों टेल्स आएंगे, उसके बाद में one corresponds to the case जब एक हेड और एक टेल आएगा, and two corresponds to the case जब दोनों हेड्स आएंगे। देखो तो मैंने यहां पर क्या किया, मैंने इसका मदद लिया, मैंने इसका मदद लिया और इसका मदद से मैंने क्या किया, नंबर्स एसोसिएट कर दिए, नंबर्स एसोसिएट कर दिए with each element of the sample space. देखो मैंने x को डिफाइन किया number of heads, x is my random variable. तो what is the definition of random variable? We are able to associate numbers with each element of the sample space, yes और नो? मैंने सैंपल स्पेस के हर एक जो मेरा पार्ट है, जैसे हेड हेड हो गया, हेड टेल हो गया, टेल हेड हो गया, टेल टेल हो गया, मैंने इसके साथ नंबर्स एसोसिएट कर दिए। Now now zero corresponds to the case when both are tails, one corresponds to the case head tail tail head, and two corresponds to the case जब दोनों हेड्स है। बोलो हाँ। तो रैंडम वेरिएबल का हेल्प लेके मैंने नंबर्स एसोसिएट कर दिया, ठीक है। अब एक और चीज समझना, x takes the value zero, इससे कुछ मतलब नहीं निकल रहा है। X takes the value zero with how much probability? Now what is probability? एक सेकेंड, एक सेकेंड। तो probability of any event A is what? एकदम सिंपल सा पढ़ा रहा हूं, favorable number of outcomes divided by total number of outcomes. एक बात समझना, प्रोबेबिलिटी वर्ड का मतलब क्या होता है? संभावना, कि क्या संभावना है ये इवेंट होगा। जैसे मैंने एक कॉइन टॉस किया, क्या संभावना है कि हेड आएगा? हाफ, हाफ। मैंने स्नेक लैडर का गेम स्टार्ट किया है, क्या प्रोबेबिलिटी है कि सिक्स आएगा? वन बाय सिक्स, क्योंकि उसमें छह, छह नंबर्स होते हैं और सबका इक्वल चांस होता है, सारे के सारे का इक्वल चांस होता है, तो क्या प्रोबेबिलिटी होगा? वन बाय सिक्स, ठीक है। तो ऊपर में क्या है? फेवरेबल। फेवरेबल मतलब क्या? जो मेरे को चाहिए। टोटल मतलब क्या? जो सारा है। तो प्रोबेबिलिटी कैसे निकलेगा? फेवरेबल बाय टोटल। जो सब कुछ अवेलेबल है वो नीचे और जो मेरे को चाहिए वो ऊपर, तो फेवरेबल बाय टोटल। अब एक बात समझना, सैंपल स्पेस में कितना, कितना, कितना चीज है? चार। कितना केसेस है? चार केस है, head head, head tail, tail head, tail tail. अब मेरे को चाहिए probability x is equal to zero, माने x value लेगा जीरो कितना प्रोबेबिलिटी के साथ में। इसका मतलब क्या है, x value ले रहा है जीरो मतलब number of heads is zero, and number of heads zero मतलब क्या, tail tail, which is one out of four case, which is one out of four case. तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगा, one by four. X will take the value one with how much probability? एक, एक मतलब नंबर ऑफ हेड्स is one, मतलब एक हेड है और एक टेल है, तो अगर एक हेड है और एक टेल है इसका मतलब क्या है, हाँ, two cases out of four, तो two by four is the answer. X will take the value two मतलब क्या, दोनों हेड्स है, बोलो ना, तो one by four, one out of four cases. ठीक है, तो रैंडम वेरिएबल का हेल्प से मैंने क्या किया, पहला बात तो नंबर्स एसोसिएट कर दी, दूसरा क्या, रैंडम वेरिएबल प्रोबेबिलिटी का हेल्प लेता है, प्रोबेबिलिटी के बिना रैंडम वेरिएबल का कोई वजूद ही नहीं है। X will take the value zero, इससे कुछ समझ में आ रहा है? नहीं। कब समझ में आएगा? X will take the value zero with how much probability. So it takes the help of probability to decide upon its value. What is sample space? What is sample space? Total मतलब कितना सारा आउटकम्स हो सकता है। इवेंट क्या हो जाएगा? सबसेट ऑफ, ठीक है, और प्रोबेबिलिटी में क्या होगा, जो मेरे को चाहिए डिवाइडेड बाय जो सब अवेलेबल है। सिंपल, कुछ भी ऐसा याद मत करना, ठीक है, याद खाली किसका, एक्स का, और कुछ याद नहीं करना, ठीक है। तो अब हम लोग एक डिस्ट्रीब्यूशन बनाएंगे जिसको हम लोग, कुछ लिखो मत, ये सब गलत है, ठीक है। एक बार गलत पढ़ा रहे थे तो मतलब, अ, लिखते जा रहे, लिखते जा रहे, मतलब गलत पढ़ा रहे भाई, तुम लोग लिख क्यों रहे अभी, ठीक है। अब सुनो, अभी हम लोग एक डिस्ट्रीब्यूशन बनाएंगे, एक टेबल बनाएंगे जिसको बोलते हैं प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। सर वो क्या होता है? प्रोबेबिलिटी को डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है उसमें, ठीक है। तो अब टेबल कैसा दिखेगा, यहां पर है मेरा एक्स, यहां पर है मेरा एक्स जीरो वन टू, यहां पर आ जाएगा probability capital X is equal to small x. इसका मतलब क्या है, कैपिटल एक्स मेरा रैंडम वेरिएबल है जो कि स्मॉल एक्स वैल्यू लेगा, तो स्मॉल एक्स मेरा क्या हो गया, डमी वेरिएबल, डमी, डमी। तो डमी का मतलब क्या है, स्मॉल एक्स के जगह में ऐसा नहीं है स्मॉल टी भी हो सकता है, स्मॉल ए भी हो सकता है, स्मॉल एस भी हो सकता है, वो बस खाली ये डिनोट कर रहा है कि कैपिटल एक्स क्या वैल्यू लेगा।
मत बोलना बाद में आप तो स्मॉल एक्स पढ़ाए थे, एग्जाम में स्मॉल टी आ गया, हम पूरा कंफ्यूज हो गए। नहीं, कुछ भी, वो डमी है। रैंडम वेरिएबल जो डिफाइन किया वही रहेगा। रैंडम वेरिएबल कैपिटल लेटर्स में होगा, कैपिटल एक्स कैपिटल वाई। तुमने उसको डिनोट किया ना कुछ कि क्या हो सकता है, मतलब क्या है वो, ठीक है। अब जैसे x will take the value 0 with how much probability? 1 by 4. X will take the value 1 with how much probability? 2 by 4. And x will take the value 2 with how much probability? 1 by 4. Total probability हमेशा कितना आएगा? 1. प्रोबेबिलिटी 1 से बड़ा हो सकता है क्या? नहीं। तुम एक डाई थ्रो किया, अब सुनो ध्यान से, सुनने का पैसा दिया है, ठीक है, वरना तुम लोग किताब से भी तो पढ़ सकते थे। तुम लोग को लगा नहीं हम लोग को किताब से नहीं पढ़ना, हम लोग को सुनना है बस खाली। ध्यान सुनो, तुम लोग एक डाई थ्रो किया, 7 आने का प्रोबेबिलिटी क्या होगा पहले ये बताओ। थोड़ा प्रोबेबिलिटी बस सीख लेते हैं, हाँ, क्योंकि वो हो ही नहीं सकता है, इम्पॉसिबल। 1 से 6 के बीच में आएगा, इसका क्या प्रोबेबिलिटी होगा? 1। 1 से 6 के बीच में तो आएगा। अच्छा, अब ये एसी देखो, तुम लोग अपना जो लोग भी ऑनलाइन में अपना रूम का एसी में देखो, तो एसी का पैनल पे एक टेम्परेचर लिखा रहता है। हम लोग का तो थोड़ा मतलब बजट कम था बोल के वो नहीं डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है, तो लेकिन एसी का पैनल पे एक टेम्परेचर लिखा रहता है, उसमें लिखा रहेगा 20 डिग्री। तो क्या रूम का टेम्परेचर 20 डिग्री है? नहीं, वो 20 के आसपास बता रहा है, ठीक है। तो रैंडम वेरिएबल जो है वो दो टाइप का हो सकता है, एक होता है तुम्हारा डिस्क्रीट और एक होता है तुम्हारा कंटिन्यूअस। ध्यान से सुनो, ठीक है, ध्यान सुनते जाओ। अब जैसे डाइस, क्या डाइस में तुम्हारा 5.5 आ सकता है? नहीं, उसमें कैसा आएगा? 1 2 3 4 5 6 ऐसा आएगा। तो x का जो रेंज है ना, वो देख के पता लगता है कि रैंडम वेरिएबल डिस्क्रीट है कि कंटिन्यूअस। इंसान का वजन जैसे मेरा 85 है, तो 85 से सीधा 86 नहीं जाएगा, एक सिंगाड़ा खाएँगे तो 85.2, फिर 2 घंटा फुटबॉल खेलेंगे 84.8, ऐसे करके। तो इसमें क्या होगा, रेंज हो जाएगा कि भाई इस महीना में मेरा वजन रहेगा 80 से 85 के बीच में, 80 से 85 के बीच में। तो जब ऐसा रेंज देगा ना, रेंज देता है वहां पर कि भाई x lies between 1 to 5, ऐसा, एक सेकेंड, ऐसा देगा वहां पर कि भाई x का जो वैल्यू है वो तुम्हारा 1 से 5 के बीच में हो सकता है। एक सिटी का टेम्परेचर बोलेगा भाई कि 30 से 35 के बीच में हो सकता है। तो वो जब रेंज देगा मतलब क्या, कंटिन्यूअस, उसके बीच में वो कोई भी वैल्यू ले सकता है। डिस्क्रीट में क्या होगा, बोल देगा 1 2 3 4 5 या फिर 1 से 10 या फिर 1 से 15, कुछ भी ऐसा बोल देगा, ठीक है। तो डिस्क्रीट में क्या होता है, पॉइंट वाइज, और यहां पर क्या होता है, पूरा रेंज रहता है एक तो, कि भाई इस रेंज में एक्स कोई भी वैल्यू ले सकता है। तो रैंडम वेरिएबल तुम्हारा दो टाइप का हो गया। अभी जो हमने किए वो क्या, वो क्या था, अभी जो डिस्क्रीट की, क्यों डिस्क्रीट? क्योंकि एक्स का तुम लोगों को पता कैसे चलेगा? एक्स का रेंज देख के। अभी एक्स का रेंज क्या है? 0 1 2। तो 0 1 2 मतलब क्या, पॉइंट वैल्यू ले रहा है क्या? नहीं, रेंज है नहीं, पॉइंट वाइज है, 0 1 या फिर 2। अगर ऐसे बोल देता एक्स कोई भी ले सकता है 0 से 2, तब क्या हो जाता? कंटिन्यूअस। एसी का पैनल पे जो लिखा है वो तुम्हारा हो गया डिस्क्रीट, बट रूम का जो टेम्परेचर है वो तुम्हारा हो गया। आज जैसे, आज जैसे एक चीज समझना, एक इंश्योरेंस कंपनी कैसे फंक्शन करता है सुनो। हम लोग प्रीमियम भरते हैं, ठीक है, जब वो कंटिंजेंट इवेंट होता है, फॉर एग्जांपल कोई मर गया जो इंश्योरेंस पॉलिसी ले रखा है, तो उसको क्लेम मिलता है। क्लेम मतलब इंश्योरेंस कंपनी पैसा दे रहा है। वो कंटिंजेंट इवेंट, कंटिंजेंट मतलब जो इवेंट अननोन है, अनसर्टेन है, कभी भी हो सकता है। जैसे मान लो तुमने अपना गाड़ी का इंश्योरेंस कराया, तुम गाड़ी ठोक दिया, तो गाड़ी ठोक दिया, अब इंश्योरेंस कंपनी को तुम क्लेम सबमिट किया कि भैया देखिए मेरा इंश्योरेंस लिया हुआ है, अब आप मेरे को क्लेम दीजिए। तुम नंबर ऑफ क्लेम को अगर मॉडल करता है, number of claim, number of claim का मतलब क्या है? नंबर ऑफ क्लेम का मतलब क्या है? तुम कितना बार क्लेम सबमिट किया, तुम्हारा नियत में ही खोट था, तुम इंश्योरेंस लिया ही इसलिए कि तुम बार बार गाड़ी ठोको। तुम मान लो नंबर ऑफ क्लेम, या तो तुम एक भी क्लेम सबमिट नहीं करेगा, या तो तुम एक करेगा, दो करेगा, तीन, ढाई क्लेम थोड़ी सबमिट करेगा। तो नंबर ऑफ क्लेम का क्या हो जाएगा? डिस्क्रीट। बट तुमको जो क्लेम मिलेगा वो ऐसा जरूरी नहीं है कि 3,60,000 या फिर 1,80,000 या फिर 1 लाख या फिर 50,000, ऐसा, ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। तुमको जो क्लेम मिलेगा वो ऐसा भी हो सकता है 1,85,000.79, क्योंकि तुम्हारा बैंक में आएगा डायरेक्टली, कैश तो मिलेगा नहीं। तो अगर तुमको अमाउंट ऑफ क्लेम को मॉडल करना है तो तुम क्या कर सकते हैं? कंटिन्यूअस। हम ये सोच सकते हैं कि भैया एवरेज में गाड़ी का जो क्लेम है, बात समझो, डेवलप करो अंदर में, वो सेंस डेवलप करो अपना। मेरा अगर तुम लोग काटेगा ना हाथ, क्या निकलेगा पता है? CS1, CM1, CM2 निकले, खून थोड़ी दौड़ता है। तो वो सेंस डेवलप करना पड़ेगा कि भाई अमाउंट ऑफ क्लेम को अगर हम लोग को मॉडल करना है तो कैसे होगा, वो सोच के देखो कि भैया एवरेज में मेरा 90,000 से लेकर के 1,30,000 तक, 1,30,000 for people from convent school, तो 1,30,000 तक कुछ भी हो सकता है। तो वो रेंज एक है, तो रेंज मतलब क्या हो जाएगा तुम्हारा? कंटिन्यूअस, कि उसके बीच में वो कोई भी वैल्यू ले सकता है। बट नंबर ऑफ क्लेम्स वो तो डिस्क्रीट ही होगा ना, क्योंकि या तो तुम कोई क्लेम सबमिट नहीं किया, ढाई पौना नहीं होता है, ठीक है। अच्छा, अब जैसे देखो ये मैंने एक डिस्ट्रीब्यूशन यहां पर बना दिया, ठीक है।
अब ये बना दिए, इसको बोलते हैं प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल या फिर प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन, ठीक है। ओके, <coughs> लास्ट हम लोग कहां तक लिखे थे एक बार बताना मेरे को। इवेंट्स लिख लिए थे ना, ठीक है। तो वेरिएबल का ये वाला चीज एक बार लिख लो, कॉपी कर लो इसको, वेरिएबल वाला चीज एक बार कॉपी कर लो। वेरिएबल के बाद में सुनो ध्यान से, वेट वेट वेट, उसके बाद में पहले प्रोबेबिलिटी लिख लो। Probability of any event A is equal to favourable number of outcomes divided by total number of outcomes. ठीक है, हाँ। अच्छा अब एक सेकंड रुको। अब देखो जो मेरे से आगे चला गया उसके लिए भी दिक्कत है, फटाफट फटाफट नहीं हम बता रहे हैं ना, ठीक है। ये लिख लिया। अब उसके बाद में हेडिंग लगाना रैंडम वेरिएबल। आज का क्लास बहुत मुश्किल से हम करा रहे हैं। कल तो फ्लाइट था, तो नौ बजे लैंड होने का बाद था, तो फ्लाइट पहले ऐसे हल्का हल्का हिल रहा था तो ठीक था, जब जोर से हिलने लगा ना, हम बोला कल क्लास ले पाएंगे कि नहीं। वो लोग फ्लाइट का जो कैप्टन था बोल रहा है अभी उतार नहीं पा रहे फ्लाइट। हम बोला एक बार तुम बस खाली उतार, ले गया वाराणसी, फिर बोलता है एक घंटा बाद वापस आओ। कल तो जो हुआ है, कहाँ नौ बजे आने का तीन बजे आए, तो मतलब पता चलता है जिंदगी कितना छोटा है। कल एक बार में हमको समझ में आ ही गया, इसलिए मतलब हम सोचे हैं कि इसी साल में तीन चार ट्रिप और मार लेंगे, ठीक है। तो रैंडम वेरिएबल लिखना। Okay, so we are starting with an example, ठीक है। लिखना tossing two coins, sample space क्या बनेगा मेरा, head head, head tail, tail head, tail tail, ठीक है। ये बन जाएगा मेरा सैंपल स्पेस, ठीक है।
<coughs> उसके बाद में मैंने x define किया है, कॉपी करना स्टार्ट कर देना, number of heads, number of heads, ठीक है। अगर किसी को कोई भी दिक्कत होगा तो तुम लोग हैंड रेस करके पूछ सकते हो, ठीक है। तो वेट मत करना, ऑनलाइन में भी बोल रहे आराम से, ठीक है। और फोन मत यूज करना कोई भी अपना, ठीक है, आराम से सुनो। <clears throat> Number of heads, ठीक है, जीरो वन टू, ठीक है, जीरो वन एंड टू। <clears throat> Okay, अब इसके बाद में लिखना प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन। मेरा प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन कैसा बनेगा, यहां पर है x जीरो वन और टू, और यहां पर है probability capital X is equal to small x, one by four, two by four, one by four. या sure I will share the screen also. अगर कभी मेरा स्क्रीन ब्लर हो जाए, मैं उड़ जाऊं, नहीं होता है, मतलब कैमरा का इनपुट चला जाता है, बच्चा लोग बोलता ही नहीं है, वो लोग को लगता है सर तुम लोग बोल देना, ठीक है। तो ठीक है, तो ये हो गया, this is probability distribution function, ठीक है। ओके, अब <coughs> इसके बाद में प्रोबेबिलिटी का डेफिनेशन लिख लेगा कॉपी में, चेक करो तो, favourable number of outcomes divided by total number of outcomes, ठीक है। ओके, तो अब जैसे ये एक एग्जांपल हो गया ना, अब मैं स्टार्ट करता हूं रैंडम वेरिएबल से, ठीक है, उसके अंदर अंदर ही चल रहा है। जैसे सबसे पहले capital X is equal to small x, तो ये बेसिकली मेरा क्या है, ये मेरा नोटेशन है, ठीक है, ये मेरा नोटेशन है। <coughs> अब जैसे इससे दो ब्रांचेस निकलेंगे, ठीक है, एक तुम्हारा हो जाएगा डिस्क्रीट और एक तुम्हारा हो गया continuous, N U O U S, ठीक है।
<coughs> अब कैसे दोनों के बीच में डिफरेंशिएट करेंगे, ध्यान से सुनना पहले। अब जैसे तुम लोग को इंटीग्रेशन का मतलब बताते हैं, ठीक है। आज जैसे दो टाइप का चीज होता है, पहले कॉपी मत करना, एक सेकेंड सुन लो पहले। एक होता है तुम्हारा समेशन, वन प्लस टू कितना होता है थ्री, थ्री प्लस फाइव एट। तो इसको हम लोग समेशन बोलते हैं कि भाई मेरे को बोलेगा वन से लेके फाइव तक को सम करो, तो मेरे को पॉइंट्स पता है मेरे को किसको सम करना है। बट अगर मेरे को कंटिन्यूअस रेंज में सम करने बोलेगा तो मैं इंटीग्रेशन अप्लाई करता हूं, ठीक है। Integration is nothing but it is summing over continuous range. अगर तुम लोग अपना एचएस पे ध्यान देगा, जैसे इलेवन ट्वेल्व में जो सर जब इंटीग्रेशन इंट्रोड्यूस किया था तो उसमें क्या करता था, वो एक पहले एक कर्व बनाते हैं, ठीक है, फिर उसको छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। And basically they say you that why are we dividing this area, basically कुछ भी एरिया है उसको छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके जितना भी एरियाज आ रहा था रेक्टेंगल्स का, ठीक है, उन सबको सम करना है। That is basically integration, area under the curve बोलते हैं, या फिर डीवाई, जैसे, आ, एरिया अंडर the curve क्यों बोलते हैं, क्योंकि जितना भी सारा रेक्टेंगल्स आता था, जैसे छोटा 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 पार्ट्स में इसको डिवाइड करके तो बेसिकली इसको रेक्टेंगल बना देना, इसको रेक्टेंगल, तो एरर मेरा कम आता था। तो summing over a continuous range will always involve integration. Discrete में हम लोग समेशन यूज करेंगे एंड कंटिन्यूअस में हम लोग इंटीग्रेशन यूज करेंगे। ये चीज हमेशा दिमाग में रखना, ठीक है। अच्छा, तो सबसे पहले पता कैसे चलेगा कि डिस्क्रीट है कि कंटिन्यूअस है, ठीक है। तो यहां पर लिखना रेंज, यहां पर लिखना रेंज। तो जैसे यहां पर कैसा रहेगा, x is equal to one two three four five, और यहां पर कैसा रहेगा, ऐसा रहेगा वन से लेके फाइव, ठीक है। उसके बाद में यहां पर हम लोग करेंगे पॉइंट वाइज, पॉइंट वाइज। अब एक, अब एक चीज सुनना, एक तरह, एक सुनो, सुनो, सुनो। आज जैसे अगर तुम देखेगा, हम बोलते हैं कैलकाटा का जो टेम्परेचर है वो थर्टी फाइव से फोर्टी फाइव के बीच में रहेगा। तो थर्टी फाइव से फोर्टी फाइव के बीच में तो बहुत सारा पॉइंट्स हो सकता है। सोच के देखो, thirty five point one, thirty five point two, और भी अगर डेप्थ में जाएंगे तो थर्टी फाइव पॉइंट वन वन, कुछ भी हो सकता है ना, ऐसा बहुत सारा पॉइंट्स हो सकता है। तो अगर हमको प्रोबेबिलिटी निकालना है, अगर हमको प्रोबेबिलिटी निकालना है तो डिस्क्रीट में मैं एक पॉइंट पे प्रोबेबिलिटी निकालता हूं कि भैया मैंने एक डाई थ्रो किया, वन आने का क्या प्रोबेबिलिटी है। बट कंटिन्यूअस में तुम एक पॉइंट पे प्रोबेबिलिटी नहीं निकाल सकता है क्योंकि बहुत सारा पॉइंट्स हो सकता है। तो यहां पर अगर तुमको प्रोबेबिलिटी निकालना है तो तुम एक रेंज में निकालेगा कि भैया थर्टी फाइव से थर्टी सिक्स के बीच में होने का क्या प्रोबेबिलिटी है, थर्टी फाइव से थर्टी सेवन के बीच में होने का क्या प्रोबेबिलिटी है, ये जो रूम है इसका टेम्परेचर अट्ठारह से बीस में रहेगा, इसका क्या प्रोबेबिलिटी है।
तो अगर तुमको प्रोबेबिलिटी निकालना है तो तुम यहां पर निकालेगा पॉइंट वाइज और यहां पर तुम निकालेगा इंटरवल वाइज। आगे जाके हम लोग देखेंगे कि कंटिन्यूअस में एक पॉइंट पे प्रोबेबिलिटी नहीं निकल सकता है, तो ऑलमोस्ट क्लोज टू जीरो आएगा ना भाई, क्योंकि कितना सारा पॉइंट्स हो सकते हैं, सोच के देखो। ठीक है, लिखो पॉइंट वाइज, यहां पर हो जाएगा interval wise. Priya, is it okay? Priya Sangtani okay, Varuni, Piya Bansali, Krishika, Pratham Prajapati, Prakarsha, is it okay? Okay. अब जैसे अगर हमको यहां पर टोटल प्रोबेबिलिटी निकालना है, ठीक है, टोटल प्रोबेबिलिटी, तो यहां पर हम लोग करेंगे समेशन और यहां पर हम लोग करेंगे इंटीग्रेशन, ठीक है। एक एग्जाम्पल भी लिख लेते तो बेटर रहता। जैसे यहां पर आ जाएगा तुम्हारा नंबर ऑफ क्लेम, ठीक है, यहां पर आ जाएगा तुम्हारा अमाउंट ऑफ क्लेम, ठीक है, ठीक है। डिस्क्रीट में हम लोग क्या यूज करेंगे? समेशन, और कंटिन्यूअस में हम लोग यूज करेंगे इंटीग्रेशन, ठीक है, ओके। <clears throat> अब एक एक करके पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हेडिंग लगाना डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल। अभी तो किसी का कोई कॉलेज वगैरह चालू नहीं है ना, मतलब तुम लोग का, तो ये ही टाइम हम लोग रखेंगे, ठीक है। थोड़ा सा अभी Classes लंबा होगा और डेली क्लास होगा, ठीक है। और जो लोग भी कैलकाटा से बिलोंग करते हैं सब लोग आके क्लास करेंगे। मैं आज देख लिया हूँ सबका, चिट्टी चिट्टी रोबो एम, ठीक है, सबका एकदम स्कैन कर लिया है, अब ऑनलाइन में एंट्री नहीं मिलेगा, ठीक है। <coughs> ओके, तो please put the heading discrete random variable. ये हमारा हिंदी बैच है, अगर कोई कॉन्वेंट से है जिसको प्रॉब्लम हो रहा है मेरा समझने में पिचासी क्या होता है, तो वो लोग इंग्लिश वाले बैच में भी आ सकते हैं, ठीक है। तो एक इंग्लिश वाला बैच भी है, उसमें थोड़ा सा आगे बढ़ गए, तो दोनों माने दोनों बैच हम लोग का चलता है, ठीक है। डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल, सबसे पहले लिखना probability distribution function, probability distribution function.
नोटेशन, तो नोटेशन क्या है? Probability capital X is equal to small x which is equal to F, दे रुको, स्मॉल एफ है सर, लिखे तो बड़ा है, है स्मॉल। एक बार हम बोले क्लास में कि स्मॉल है, बोलता लिखे तो बड़ा है, तो स्मॉल एफ है ना, लेकिन ठीक है, तो स्मॉल एफ एक्स, ठीक है, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एफ एक्स एक्स। अब इधर सुनो, ये तीनों नोटेशन है। स्मॉल एफ का मतलब पीडीएफ, कैपिटल एफ का मतलब सीडीएफ, सीडीएफ मतलब क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन, आगे जाके पढ़ेंगे क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन। अभी के लिए क्या है? पीडीएफ, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन, ठीक है, तो इसका नोटेशन ये हो गया। आ, को तो अभी जो अपना एग्जाम्पल था, अगर अपने एग्जाम्पल में चलें तो एग्जाम्पल में चलने का मतलब क्या है? Probability x is equal to zero which is equal to F zero which is equal to F x zero, तो ये मेरा क्या हो जाएगा बोलना? Very good, one by four. Similarly बाकी सब भी कर लो। X is equal to one which is equal to F one which is equal to F x one which is equal to two by four. Probability x is equal to 2 is equal to f2 is equal to fx2 which is equal to 1 by 4। ठीक है, यहां पर कैपिटल X मेरा रैंडम वेरिएबल है और स्मॉल x मेरा डमी वेरिएबल है। अब ध्यान से मेरी बातों को सुनना, ठीक है। मैं शुरू का जो 10 मिनट है उसको मैं डाल दूंगा तुम लोग के रिकॉर्डिंग में भी, ठीक है। पेशेंस बहुत बड़ा चीज है लाइफ में। आज मैं <coughs> पहला 4 साल में मैंने 6 पेपर क्लियर किया और पांचवा साल में मैंने 6 पेपर क्लियर किया, ठीक है। तो लगे रहो और पेशेंस is very important. तुम लोग को लाइफ में एकदम तुरंत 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 कुछ भी नहीं होगा, पेशेंस से डेवलप करके धीरे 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 करके करना पड़ेगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट लिखना, conditions for a valid PDF. सबसे पहला, f x should be greater than equal to 0 for all x. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है? क्या प्रोबेबिलिटी कभी नेगेटिव हो सकता है? नहीं, ठीक है। एंड दूसरा कंडीशन क्या है? Summation of f x over the range of x should be equal to 1। Total probability कभी 1 को एक्सीड कर सकता है? आंसर is ठीक है। तो this is basically conditions for a valid PDF, ठीक है। हाँ हाँ, हम्म, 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 ठीक है, यहां पर कैपिटल एक्स होगा। सेकेंड कंडीशन क्या बताता है, टोटल, टोटल जो मेरा प्रोबेबिलिटी है वो वन होगा। टोटल प्रोबेबिलिटी कभी भी वन को एक्सीड नहीं कर सकता है, ठीक है। टोटल आज जैसे मान लो मैंने कॉइन टॉस किया तो या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा, तो point five, point five, one होता है। आपने एक डाई थ्रो किया तो one by six, one by six ऐसे छह बार तो वन आएगा। तो टोटल प्रोबेबिलिटी हमेशा वन होगा, ठीक है। Summing over the range of x, f x should be equal to one, ठीक है। अच्छा, अब कुछ एग्जांपल्स मैं देता हूं, आप ट्राई करो एक बार, ठीक है। तो पहला है एग्जाम्पल नंबर वन, ठीक है। अब जैसे मेरे को एफ एक्स यहां पर दे रखा है x minus two by five, यहां पर मेरा x का रेंज है one two three four five. बताइए कि ये वैलिड पीडीएफ है कि नहीं है। ये एक वैलिड पीडीएफ नहीं है क्योंकि जैसे ही मैं वन डालता हूं, वन डालते ही मेरा नेगेटिव हो जाता है, ठीक है। तो वन के डालते ही मेरा नेगेटिव हो गया, मतलब क्या है, दिस इज not a, मैंने क्या बोला, for all x, for all x, हर एक के लिए सेटिस्फाई करेगा तो ही वो वैलिड पीडीएफ होगा, ठीक है। तो लिख देना this is not a valid PDF. Next example number two, f x is equal to one by four, x का रेंज है one two three four. X का रेंज देख के क्या पता लग रहा है मेरे को, डिस्क्रीट। वेरी गुड, मेरी तरह सोचो, एक्स का रेंज देख के क्या पता लग रहा है कि ये क्या है, डिस्क्रीट है, ठीक है। अब बताना कि ये वैलिड पीडीएफ है कि नहीं है। आप एक्स, मैंने ये नहीं बोला कि आपके इक्वेशन में एक्स होना चाहिए, आपके एक्सप्रेशन में एक्स होना चाहिए, नहीं, ये क्या है, इक्वल प्रोबेबिलिटी वाला केस है। आप एक्स के जगह में वन डालोगे तो भी वन बाई फोर, टू डालोगे तो भी वन बाई फोर, थ्री डालोगे तो भी, अरे आज फर्स्ट क्लास भी मत करो, ठीक है, फोर डालेंगे तो भी वन बाई फोर, ठीक है। चलो ट्रेनिंग दिया हुआ पूरा, तो भरोसा नहीं ना कि तुम लोग कल आओगे, पास्ट एक्सपीरियंस। और सबका सम करेंगे तो क्या होगा, one by four, one by four, one by four, one by four. तो इक्वल प्रोबेबिलिटी वाला केस है, ठीक है। चारों इवेंट्स का इक्वल चांस ऑफ ऑकरेंस है, क्या बोलेंगे, equally likely, equal chance of occurrence, ठीक है। आज जैसे जब हम लोग डाई थ्रो करते हैं तो उसको बोलते हैं इक्वली लाइकली इवेंट्स। क्यों? क्योंकि जितना चांस वन का आने का है उतना ही चांस फाइव का भी आने का है, उतना ही चांस टू का भी आने का है, उतना ही चांस सिक्स का भी आने का है। लेकिन मेरा कभी सिक्स आता नहीं है, ठीक है, तो वैलिड पीडीएफ। ठीक है, example number 3, <coughs> F x is equal to x by thirty, right, x square by thirty, x मेरा है 1 2 3 4, सॉल्व करो तो मेरा एफ वन क्या आ जाएगा बताना, 1 बाई थर्टी, एफ टू क्या आ जाएगा, गजब हर्ष गोयल, एफ थ्री आ जाएगा मेरा एंड एफ फोर आ जाएगा मेरा तीन बाई थर्टी। वेरी गुड। और सबका सम करेंगे तो क्या आएगा, 1 आ रहेगा, चेक करो तो। तो दिस इज अ क्या बोलो, वैलिड पीडीएफ। वेरी गुड। ठीक है, <coughs> ओके, नाउ नेक्स्ट हेडिंग लगाना, revision of sequence and series. Revision of sequence and series. तो सबसे पहले तुम्हारा इसमें आएगा एपी, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। तो अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में तुम लोग सब बताना, ठीक है, नंबर्स कैसे होते हैं, ए, ए प्लस डी, वाह सर मजा आ रहा है, जैसे ये इलेवन ट्वेल्व का टॉपिक आने से, तो एन टर्म क्या हो जाता है, A plus N minus one into D. So this is basically N term, A plus N minus one into D. S N मेरा क्या हो जाएगा, N by two into A plus L, where L is what last term and A is what first term. और लास्ट टर्म को मैं ब्रेक कर सकता हूं, तो ब्रेक करने से क्या आ जाएगा, N by two two A plus N minus one into D. ठीक है, कॉपी कर लीजिए इसको फटाफट से। एक बार तुम लोग को ट्राई करना है, sum of first ten natural numbers, sum of the squares of first ten natural numbers, sum of the cubes of first ten natural numbers. लिख के ट्राई करो, फिर हम आके बताएँगे सही है कि गलत है। चलो ट्राई करो।
ओके, क्या आ रहा है? सबसे पहले one plus two plus three plus dot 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 n, n into n plus one by two, one square plus two square plus three square plus dot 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 plus n square is what? N into n plus one, two n plus one by one cube plus two cube plus dot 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 plus n cube is what? N into n plus one by two का होल स्क्वायर। कॉपी।
ठीक है, ये हम लोग का एपी हो गया। ठीक है, अब नेक्स्ट कॉपी हो गया, कॉपी कर लो आराम से। हम्म, गर्मी लग रहा है, जैकेट वैकेट पहन के आना कल से, डायरेक्ट हवा आ रहा है क्या? ठीक है, दो मिनट के लिए बंद कर दो। नहीं ये, अरे यह विंटर वियर नेक्स्ट क्लास से लेके आना, ठीक है। ओके नेक्स्ट, यस, नहीं ये, ये, ये अलग स्पेशल सीरीज है, ये तुम्हारा प्रूवन है कि इसका यही फॉर्मूला होता है, ठीक है, ये तुम्हारा काम आता है। ये हम लोग मैथमेटिकल इंडक्शन बोल के एक चैप्टर होता है, उसमें हम लोग प्रूफ करते हैं। इसका हम लोग को प्रूफ नहीं रिक्वायर्ड है, तो हम लोग को बस खाली रिजल्ट चाहिए, ठीक है। तो ये बेसिकली ये तीन चीज है, sum of first ten natural numbers, sum of the squares and sum of the cubes, ठीक है, ये तीन चीज हम लोग को चाहिए। नेक्स्ट जीपी, जीपी का मतलब क्या होता है? ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। तो नंबर्स कैसे होते हैं? A, A R, A R square dot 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 A R to the power, तो मेरा एन एट टर्म क्या हो जाएगा? A R to the power, ठीक है, मेरा एस एन क्या हो जाएगा? A one minus R to the power N by one minus R when R is less than one, ठीक है। दूसरा क्या हो जाएगा? A R to the power N minus one by R minus one when R is, और एक होता है हम लोग का, पहले इतना कॉपी कर लो, यहाँ तक हो गया कॉपी। और एक होता है हम लोग का S infinite which is A by one minus R, और उसका कंडीशन क्या है? R lies between minus one and one. देखो दो टाइप का सीरीज होता है, एक होता है कन्वर्जेंट और एक होता है डाइवर्जेंट। तो अगर आपका ऐसा जा रहा है ना two, two square two cube, तो इसका आप इन्फिनिटी का नहीं निकाल सकते। लेकिन अगर ऐसा जा रहा है two, one, half, one by four, one by eight, तो इसका आप निकाल सकते हो, because the higher values are tending to zero, तो इसका आप निकाल सकते हो, बट आप ऐसा का नहीं निकाल सकते, two, two square, two cube, two to the power four, ऐसे इसका आप नहीं निकाल सकते। इनफाइनाइट का वैल्यू तो इनफाइनाइट ही होगा, because somehow you will get two to the power infinity which is infinity only. Okay, ये वाला हो गया अपना, ठीक है, ओके। अब इसके बाद में हम, मैं एक सम दे रहा हूं, ठीक है।
एफ एक्स है two x by k, k plus one, x is equal to one two three dot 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 k. मैं अभी बोल दे रहा हूं, अभी देखो क्या सीन है, मैं तुम लोग को बता रहा हूं, ठीक है। जितना भी बच्चा लोग आज क्लास के अंदर घुस गया है, आप लोग सब बच गए, ठीक है। सितंबर में सबको एग्जाम देना है, उसके लिए आने वाला एक महीना हम लोग को रेगुलर क्लास करना है, पहला बात ये। और थोड़ा बहुत तुम लोग को रिकॉर्डिंग भी देखना पड़ेगा। पेपर बी का कोई भी प्रॉब्लम होगा, I am there, Shivangi ma'am is there, ठीक है। एक तो मैं तुम लोग को बता रहा हूँ, मोस्टली मैं जो क्लास का टाइमिंग यही इसी टाइम पे रखूंगा, ठीक है, तीन से सात। तो अभी जब तक तुम लोग का कॉलेज का कोई रिजल्ट आने में भी मिनिमम एक महीना है, तो अभी जैसे जून मिड से लेके जुलाई मिड, एक महीना एकदम पूरा फोकस होके हम लोग को क्लास करना है, ठीक है। Classes थोड़े लंबे चलेंगे, धीरे धीरे करके आपको पेशेंस डेवलप कराया जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और एक महीना के बाद फिर एकदम स्मूथ चलेगा, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो अभी एक महीना हम लोग को बेसिक्स है ना, फर्स्ट तुम लोग अभी, तुम लोग इतना ऐसा आया बताओ, इतना सही तो है अभी तुम लोग, कोई चुड़ैल तुम लोग को अभी पकड़ लेगी तो सब में तो हमको डर लगता है ये, ये जब ये चुड़ैल वाला सम से सब बताओ तो फंस जाएगा तुम लोग इसमें। अभी तुम लोग नाजुक है, तुम लोग को डेवलप करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी जैसे ये एक्स का रेंज दे दिया है, तुम लोग को बताना है कि ये वैलिड पीडीएफ है कि नहीं है। चलो स्टार्ट करो, समेशन एफ एक्स से स्टार्ट करो। X runs from one to k, तो देखो टू बाय, एक सामने वाले ऐसे चला दो, टू बाय के के प्लस वन, तो x का वैल्यू क्या क्या डलेगा, one plus two plus three plus dot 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 plus k, sum of first k natural numbers, ठीक है ना, sum of first k natural numbers. तो क्या आ रहा है बताना, अभी जस्ट मैंने कराया, तो k k plus one by two, सब कट कुटा के क्या आ जाएगा one, summation of f x is one, मतलब क्या है ये वैलिड पीडीएफ। पहले इस सम को एकदम अच्छा से कर लो, एक second, I just check, wait.
डन। चलो नेक्स्ट, अब नेक्स्ट हेडिंग लगाना, determine the value of C. ठीक है, चलो एफ एक्स मेरे को दे दिया है सी एक्स, और एक्स का जो रेंज है वो है 1 2 3 4 5। ठीक है, अब हम लोग को ये अज्यूम करना है कि ये एक वैलिड पीडीएफ है, ठीक है, और हम लोग को सी का वैल्यू कैलकुलेट करना है। अज्यूम करके चलो कि ये एक वैलिड पीडीएफ है। आ, अगर ये एक वैलिड पीडीएफ है मतलब समेशन ऑफ एफ एक्स मेरा क्या आ जाएगा, 1, और सी का वैल्यू निकालो। जैसे मैं एक करके दिखाता हूं, तो summation of f x, x runs from 1 to 5 is 1। ठीक है, तो यहां पर मैं क्या बोल सकता हूं, summation x runs from 1 to 5 C x is 1, तो सी मेरा आ गया बाहर, तो क्या हो जाएगा 1 plus 2 plus dot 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 plus 5 is what 1। तो सी का वैल्यू मेरा क्या आ रहा है बताओ, सी का वैल्यू क्या आ रहा है 1 बाय 15। ठीक है, इज इट क्लियर? नेक्स्ट अब इसी तरीके से बाकी तुम लोग करो। ये वाला कॉपी हो गया, नेक्स्ट अब करो।
एफ एक्स है सी फाइव बाय एक्स, मैंने बेसिकली ये फाइव सी बाय एक्स है, ठीक है। और एक्स का जो रेंज है वो है one two three four five. Solve करो अब इसको, पीछे वाला भी एसी ऑन करो। नेक्स्ट एफ एक्स है C one by four whole to the power x. अब यहाँ पर एक्स का रेंज है one two three dot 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 का मतलब क्या होता है, अप टू इन्फिनिटी। ये देखो मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये क्या है, सी बाहर है, one by four whole to the power x है, ठीक है। सॉल्व करो इसको। और एक है एफ एक्स है मेरा सी एक्स स्क्वायर, मेरा जो एक्स है वो क्या है one two three dot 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 के। चलो स्टार्ट करो। विधि अग्रवाल ठीक है, हेमांगी, मोक्षिता, शौर्य, हर्ष, अनुश्री गुप्ता, पिया बंसाली, रुचि, ठीक है, नंदिनी, तनिष, दृष्टि शाह। सॉल्व करो इसको फटाफट से। कल बैच टू का सेकेंड क्लास है, सेम टाइम तीन बजे, ठीक है। और आप लोग दस मिनट पहले आके पूरा ऑक्यूपाई करेंगे, डॉट तीन बजे हम लोग क्लास स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और शुरू में बहुत बार इंपॉर्टेंट टॉपिक मिस हो जाता है, तब फिर आप लोग को आगे का कुछ नहीं समझ में आएगा। तो मेक श्योर कि आप लोग, हाँ नहीं, आप लोग बैच टू हो, मैं ग्रुप में बोल दिया, मैं फिर से बोल रहा हूँ, आप लोग का जो बैच है that is batch to, और आप लोग को ना समझ में आ जाएगा जब हम लोग बैच टू बोलेंगे, मतलब नया वाला जो बैच है, और बैच वन का थोड़ा आगे का टॉपिक का क्लास चल रहा है, ठीक है। तो आप लोग को मोटा मोटी समझ में आ ही जाएगा, टॉपिक का नाम देख के ही समझ में आ जाएगा कि ये मेरे बस का नहीं है अभी, ठीक है।
क्या क्या आंसर आ रहा है कोई बता सकता है? पीछे से स्टार्ट करते हैं। आपका नाम क्या है? हाँ राजनंदिनी, हाँ बोलो। एफ एक्स इज सी। मैं जब बोलूंगा ऑनलाइन वाले बच्चे तब अपना चैट बॉक्स में देख रहा हूं यहां पर क्या क्या आंसर आ रहा है। खाली अदिति सुराना ने आंसर किया है, हर्ष गोयल ने आंसर किया है। चलो अब सेकंड वाला का एक एक करके बताओ। हाँ मतलब फर्स्ट तो मैंने करवा दिया, सेकंड मैंने चार था ना सेकंड वाला। हाँ नहीं इसका मैं बोल रहा हूं, ये वाले का, इसका, इसका, इसका आंसर थ्री है। नहीं, twelve by twelve by one thirty seven is the correct answer. मैं बता रहा हूं कैसे, ध्यान से सुनो। फाइव सी बाई एक्स है, ठीक है, तो ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। Summation five C by x, x runs from क्या था वन टू, तो क्या हो जाएगा फाइव सी बाहर, one plus half plus one by three plus dot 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 plus one by five. तो five C, now this is equal to one. अब इसको सॉल्व करो, देखो तुम्हारा सी का वैल्यू मैंने समझ गया, सेम चीज आ जाएगा ये जो है ऊपर में, और सी का वैल्यू आएगा twelve by one thirty seven. LCM लेके करना पड़ेगा। बहुत लोग क्या करते हैं, two plus three plus four plus five plus one add करके एक संग लिख देते हैं। श्योर ये ठीक है? Drishti Shah, is it okay? Yes. ऊपर स्क्रॉल करना है, कोई दिक्कत नहीं, मैंने क्वेश्चन देखना है। अब ये जो है ना, इसमें इनफाइनाइट जीपी वाला फॉर्मूला लगेगा, सी बाहर one by four plus one by four का स्क्वायर प्लस वन बाई फोर का क्यूब। तो फर्स्ट टर्म भी वन बाई फोर है और कॉमन रेशियो भी वन बाई फोर है, ठीक है। तो सी का वैल्यू क्या आ रहा है, थ्री। सॉल्व करो इसको आराम से, आराम से हौले हौले सॉल्व करो।
तुम लोग को लग रहा होगा ना सर कितने अच्छे हैं, टाइम दे रहे हैं, टाइम जाने दो। अभी अभी तो तुम लोग पैसा दिया है, ऐसे फर्स्ट डे ऐसे कर देंगे तो अच्छा नहीं लगेगा, ना इंसाफी होगा। C A by one minus R, right? R क्या है? One by four is equal to one. क्या आ रहा है बताना? थ्री आ रहा है इसमें। तो शुरू शुरू में क्या होता है ना, हम लोग को दिमाग में रहता है, जो हम लोग पढ़ते हैं वो हम लोग को दिमाग में रहता है, तो हम लोग का टेंडेंसी ये रहता है कि अभी रिवीजन स्टार्ट नहीं करते हैं, अभी दो तीन दिन बाद से स्टार्ट करेंगे। बट धीरे धीरे क्या होता है वो पाइल अप होते जाता है। आप घर में जाओ, जो भी मैंने पढ़ाया आप क्लास कॉपी को रिवाइज करके कल आओ, फिर आप देखो आप डेली का जो स्टडीज का रूटीन बनेगा ना, मैं होमवर्क दूंगा, असाइनमेंट दूंगा, तो वो चीज जो आप लोग कर रहे हो ना, आपको एग्जाम के पहले एकदम रिलैक्स लगेगा। एक सेट ऑफ स्टूडेंट्स होते हैं, अब, अब क्या पढ़े सर, अब तो समझ में नहीं आ रहा, और एक होता है अभी क्या क्या पढ़ ले सर, मतलब तो आप लोग स्मूथली एकदम करो, दो महीने में पूरा सिलेबस एकदम अच्छे से हो जाएगा। अभी जून मिड में स्टार्ट कर रहे हैं, अगस्त फर्स्ट वीक तक कुछ भी नहीं बचेगा, रिविजन भी हो जाएगा, ठीक है। आप लोग एकदम आराम आराम से करिए, टाइम लेके, हड़बड़ी मत करिए बस कोई भी चीज को, ठीक है। नेक्स्ट ये वाला का क्या होगा, सी एक्स स्क्वायर तो बहुत सिंपल है। आप बेसिकली अगर सी कॉमन लेते हो, एक बार मेंटली करो तो इसको one square plus two square ऐसे करके जाएगा, तो k k plus one two k plus one by six is one, ठीक ऑपोजिट हो जाएगा, six by k k plus one two k plus one. Check कर लो आराम से, उसके बाद ही आगे बढ़ेंगे, पहले आगे नहीं बढ़ेंगे। हाँ के के टर्म्स में आंसर आए, कोई दिक्कत नहीं है। अभी तो के आ रहा है, थीटा मीटा कप्पा गामा सब आएगा अभी तो, भाई बहन लोग सब। Six by k k plus one two k plus one, ठीक है। हाँ बोलो, कोई भी डाउट यहां तक, किसी को कोई भी प्रॉब्लम? एकदम पूरा ठीक है? हाँ ओके। नंबर थ्री में क्या डाउट है बोलो। सी आप कॉमन ले रहे हो, सी आप कॉमन ले रहे हो, ठीक है। One by four to the power x है, आप पहले एक्स की जगह में वन डालोगे तो वन बाई फोर, फिर वन बाई फोर का स्क्वायर, फिर वन बाई फोर का क्यूब, तो जीपी जा रहा है ना। आपका फर्स्ट टर्म क्या है वन बाई फोर, और आपका कॉमन रेशियो क्या है वन बाई फोर। कॉमन रेशियो कैसे निकलता है, second term by first term, third term by second term, that is the common ratio, ठीक है।
ओके ठीक है, तो आज के लिए हम लोग इतना ही पढ़ते हैं क्योंकि आज आप लोग का फर्स्ट क्लास है, ठीक है। तो कल हम लोग मिलते हैं डॉट तीन बजे, इसको अच्छे से रिवीजन करके आना और कल आप लोग को एक असाइनमेंट मिलेगा, ठीक है। तो thank you all of you. And yes, आप लोग, अ, आप लोग को सबको हम लोग, अ, वीडियो का भी एक्सेस देंगे, ठीक है। तो आप लोग सब ये जो क्लास है ये आप लोग देख पाएंगे, बट हम लोग को थोड़ा टाइम चाहिए होता है, ठीक है। तो अभी जैसे आप लोग का रेगुलर क्लास होगा, वी विल ट्राई कि एवरी डे का एवरी डे अपलोड हो जाए, बट कोई दिन अगर मिस आउट हो जाए तो आप लोग को थोड़ा वेट करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर अंदर अपलोड हो जाता है। तो there will be two sets of recordings, एक है आपका इंग्लिश जो बैच वन चल रहा है और आप लोग का बैच इज हिंदी बैच, ठीक है। तो वो चीज़ है। Thank you. <coughs> यस, आपने एडमिशन कब लिया है? हाँ आज लिया है ना, आपको मिल जाएगा, दो से तीन दिन में मिल जाएगा, ठीक है।